कि optimize का क्या मतलब होता है कौन बताएगा मज़े कि optimize अंग्रेजी में अंग्रेजी का वर्ड है ऐसी में जस्ट ताकि टू वे हो जाए क्लास optimize का मतलब चले में बता देता हूं कि एक होता है जी कि जो ना optimize कहते हैं दर्मियाने को दर्मियाना एटमों ठीक है जैसे वो पुराने फून होते थे उसमें वो एक चार्जिंग लगाते हैं तो इक तो यह फास्ट चार्जिंग और एक होती बहुत चार्जिंग, एक होती ही optimized, optimize का मतलब हो एक वो इतना उसको चार्ज करें क्यूँक्वे फास्ट चार्जिंग से फून घरम होता है तो और फून थंडा होने का वेट करता है और धूसम नो- this is कम ना ज्यादा अब हम उस टॉपिक पे जब पहुंचेंगे तो हम देखेंगे कि इन्हों ने optimize का word क्यों इस्तमाल किया बड़ा अच्छा word इन्हों ने इस्तमाल किया है यहाँ पर कि जी optimize image कि image को हम क्या करें जारे image अगर बहुत अच्छी quality की होगी तो उसको load उने में time लगेगा क्योंकि वो size बड़ा होगा उसका और अगर बहुत कम quality की होगी तो load तो जल्दी हो जाएगी लेकिन वो सही दिखेगी नहीं तो कहीं न कहीं दर्मियान में हमें balance करना है तो इसलिए इन्होंने optimize करें यहां पर word बड़ा अच्छा use किये अच्छा chapter number 5 जो है वो थोड़ा सा lengthy chapter है इसको मैं थोड़ा briefly जल्दी जल्दी cover करूँगा section B में on other end अपने इसको detail में discuss किया जो section B चल रहा है तो अगर आप चाहें तो आजवली यहां पर class लेने के बाद आप section B वाला lecture भी दुबारा भी देख सकते हैं अगर आप चाहें क्योंकि हम already थोड़ा सा पीछे चल रहा है section B से तो इसलिए मैं कोशिश करूँगा कि इसको हम थोड़ा जल्दी लेके चलाए ठीक है जी तो इन्होंने बात की कि there are many reasons why you might want to add an image to a webpage you might want to include logo photograph illustration diagram और chart के जी बहुत सारे reason हो सकते हैं जिसकी वजह से आपको image लगाने की जरूत पर देगी अपनी website ठीक है कभी आपने को चार्ट दिखाना है कभी आपने को survey का result दिखाना है कभी आपने को scoreboard दिखाना है कभ आपको image लगाने की जरूत पड़ सकती है अच्छा दी there are several things to consider when selecting and preparing image for your site यह वही बात अगल के optimize वाली बात के कौन-कौन सी चीज़ है जिसको optimize करना है ठीक है but taking time to them to get them right will make it look attractive and professional in this chapter we will cover this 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 ठीक है यह वही तीन पॉइंट जो उपर इन्होंने लिखे थे कि वही बात यहां पर दुबारा किये कि include an image in html page कि image को in the first place लगाना कैसे format कौन सा यूज करना है और size कौन सा उसका लगाना है image कितने size की लगानी है और यह right size का इन्हों जो बात किए कि जो सही size है वो क्या है optimizing an image for using a web to make it load faster अब यहां पे इन्होंने optimize के साथ यह load faster की भी बात कर दी optimize का जो चक्कर है सारा ना वो load faster का है कि जल्दी से load हो जाए image एक इन्होंने यह चोटी सी website बनाई है तो यह आप भी बना लीजेगा यह पूरी की पूरी image के साथ बनी भी है website और आगे इसका code भी इन्होंने लिखा वाए code में ना in images का नाम लिखा वाए code में जाहर है जब image लगाते हैं तो नाम उसका लिखते हैं साथ में तो नाम लिखा वे उस नाम को लिखके आप Google पर सर्च करेंगे ना तो exactly यही image आपको मिल भी जाएगी तो यही image आप Google से ढूंड के निकाल के ना ऐसी website एक बना लीजेगा ठीक है portfolio हो जाएगा आपका यह तो choosing image for your site a picture can say a thousand words a great image make the difference between an average looking site and really engaging one कह रहें कि पिक्चर जो होता है एक पिक्चर thousand words होता है अब मिसाल के दौर पे कोई पिक्चर में आपके सामने यहाँ पर open करता हूँ आज आफ साइड ओफ बैंक भी एक पिक्चर है तो अब यह वैसे तो आउटसाइड ओफ बैंक मेंने लिख थो उसके रिलेटेडी आई यह विक्चर लेकिन आप देखें इस पिक्चर में और भी बहुत कुछ लिए इस पिक्चर को देखके यह बताया जा सकता है कि यह कोई western country है जो लोगों ने dresses पहने में अच्छा और यह देख के यह भी बताया जा सकता है कि यह ठंडा मुल्क है ठंड होती है क्योंकि वह बंदों ने गरम कपड़े पहने में और क्या कहते हैं इस तरह की और भी बहुत सारी बात है है डीटेल इसमें मौझूद होती है ठीक है कोई दर्वाजे देख के पता चल रहा है शायद को यॉर्पियन कंट्री ठीक है या वेल अच्छा मास्क वगरा लगाव है और थोड़ा सोशल डिस्टेंसिंग होई भी है तो अगर इसको मैं explain करना चाहूं पूरे को तो शायद पिक्चर नहीं हो यह सारी चीज़ें मुझे लिख के बतानी हो तो शायद 1000 वर्ट तक मुझे लिखना पड़े वैसे तो महावरतन कहते हैं कि एक हजार वर्ट हो एक्जैक्ली हमेशा नहीं एक हजार होगा कभी कम भी कभी जादा भी हो सकता है अच्छा मैं इसमें लिख द इसको सीज़ा कर लें उपर चलगे लिए अच्छा अब आप यह देखें यह पिक्चर आपके सामने मैं ने ओपिन किये तो इस पिक्चर में वैसे तो जो मैंने लिखा था कि यह चाइनीज रेस्टरेंट में खाना पीना चल रहा है तो वह ही आई यह पिक्चर लेकिन उसके लावा भी बहुत सारी डीटेल्स है कि जी एक फैमिली बैठी भी ठीक है और कुछ खाना पीना चल रहा है और रेस्टरंट में और भी लोग बैठें हैं पीछे कुजी सा महौल है इन्होंने कुछ यहां पे ग्रीन री वगरा लगाई दी है तो इस तरह की बहुत सारी ऐसी डीटेल्स हैं अब चेयर का कलर क्या है लोगों के ड्रेसेस का कलर क्या है कौन से ड्रेसेस हैं यह हैर स्टाइल लोगों का क्या है तो अगर यह पिक्चर नहीं होती और मुझे यह सारी डीटेल लिख के बदानी पड़ती तो यह काफी एक मुश्किल मराला होता मुझे शायद थाउजन वर्ड्स तक इसमें लिख होता है अच्छा अब यह देखें एक यह फून बेच रहे हैं यहां पर अच्छा अब यह फून बेच रहे हैं तो इन्होंने एक पिक्चर लगाई भी है जिसमें चार फून दिख रहे हैं ठीक है यह एक दो तीन चार फून दिख रहे हैं अच्छा अब आप देखें के अ अब यह नोंने बताया है कि यह पंच वोल ऐसा होगा ऐसा दिखेगा वाल पेपर पर अच्छा फिर जब आप हेड़फॉन करेंगे तो ऐसा दिखेगा और पीछे से यह फून ऐसा दिखता है अब यह चार जो फून मुझे देख के जितनी डीटेल पता चल रही है अगर यह म जिसके बैजल जो है वो शाइनी बैजल है ठीक है अच्छा जी इसके जो बटन्स है वो उसका जो रेशो है वो कितना है फॉन के थिकनेस से जो रेशो है वो कितना है ठीक है इसी तरीके से जो स्क्रीन के साइड में एक बैजल है इसके ब्लैक कलर का हलका सा बैजल है ठीक है यह कितना है ठीक है कैमरे इसके कितने बड़े दिखते हैं कितने छोटे दिखते हैं कहां पर क्या चीज़ ए तो बहुत सारी जो डाइमेंशन से रिलेटड चीज़ें वो बहुत सारी मुझे जो दिख रही है वो शायद पॉसिबल ही ना हो कि हम उसको लिक सके हैं ठीक है तो अब हम इसको ऐसा सब्जेक्ट लेके चलते वे हम इस चैप्टर को पूरा कंप्लीट करते हैं कि यह क्या बात हो लिए इमेज़ पर बात क्या हो रही है कि चूजिंग इमेज फॉर यूर वैबसाइट कि इमेज को चूज करते वे क्या चीजों का ख्याल रखना है अभी है तो उसके अंदर क्या हो कि जो उसी रेस्टोरेंट की फोटो के लोग बैट के खाना खा रहे हैं उसके डिशे की फोटो कि अच्छा जी कोई अगर बिर्यानी खरीदने के लिए उस रेस्टोरेंट में जाने वाला है तो वेबसाइट पर पहले ही देख लेगा अच्छा बाओ जरा शकल इसकी तो वो हलका से उठा के दिखाता है तो हमें पता चल जाता है कि क्या रिपोर्ट है फिर हम कहते हैं यार छोड़ो कुछ और दो तो रेलेवेंट होनी चाहिए इमेज अच्छा कन्वे इन्फरमेशन इमेज के लिए जरूरी है कि वो इन्फरमेशन कन् जरूरी इन्फरमेशन कन्वेख कर रहे ठीक है एक्चुल इमेज है कि फिजिकली ये डिवाइस कैसी है दिखने में वो यहां पर मैं पता चल रहा है अच्छा अब आगे चलते जाएंगे अब आप यह देख रहे हैं 48 मेगापिक्सल में कैमरा जहां पर इन्होंने लिखा है तो वहां पर एक फोटो दिये साथ में कि जी शायद इस तरह की फोटो से कैमरे से आती होगी क्योंकि सिर्फ 48 मेगापिक्सल लिख देना काफी नहीं है ठीक है अब इस पर हम क्लिक करते हैं तो मजीद अंदर शायद हमें फोटो मिलें ये इन्होंने फोटो और लगा दी है ठीक है जी 48 मेगापिक्सल में नहीं पर अच्छा तो यूं इस तरह चलेगा ठीक है यह सारी फोटो इन्होंने एक्जैंपल लगा दी कि क्वार्ड पिक्सल होता है तो जी यह होता है तो इसमें जो भी इसके बारे में जो बाते हैं न ठीक है यहां पे इन्होंने लिख आए कि टू एक्स टैलीफोटो अप्टिकल quality zoom giving more framing flexibility than ever अब ये zoom करके खेंची गई फोटो है तूर खड़ा वाता बन्दा जूम करके खेंचा है ठीक है तो बता रहे हैं कि जूम करके भी अच्छी image आ जाती है low light में किस तरह की आती है image ये low light के example है आपके पास ठीक है वापस आ जाते हैं उसी पेज पर अच्छा तो कन्वे इंफोर्मेशन कन्वे इंफोर्मेशन ठीक है जी डाइनमिक आइलेंड का दुबारा जिकर किया है इन्होंने बहुत जादा डाइनमिक आइलेंड को लेगे sensitive हुए मैं इस वक्त ठीक है अच्छा जी नेया फीचर है तो अच्छा अब आप यह देखें कि ऑल्वेशन डिस्प्ले की बात कर दी इसने कि जी स्क्रीन के लाइट बंद नहीं होती ऑन रहती है तो ऑन रहती है उपर आप देखें जब नॉर्मली लाइट इस तरह की दिखरी है लेकिन जब यह ऑल्वेशन इन्होंने द फून होते हैं जिसमें क्या होता है कि पूरी स्क्रीन ब्लैक हो जाती है तो यहां पर एक इन्फरमेशन कन्वेशन हो रही है कि नहीं जी इनका जो ऑल्वेशन डिस्प्ले है ना उसमें पूरी स्क्रीन ऑल्वेशन तो यह एक इन्फरमेशन कन्वेशन हो रहा है अच्छा अब अगले पर आ जाते हैं जी, convey the right mood, अच्छा right mood का मतलब होता है कि जी आपको ना different colors देखके और different किसम की photo देखके आपका जो psychologically mood change होता है, different, अच्छा, तो अभी आप देखें, ये picture मैं आपको दिखा रहा हूँ, तो ये एक mood convey किया है, एक mood इसने set किया है आपका, इन pictures ने क्योंकि सब तरफ dark dark है और वो जो ना इन्होंने एक खास किसम का mood इसम से convey करने की कोशिश किये, अच्छा, on other end, अब आपको मैं दिखा दूँ ये, तो ये वाली जो image ना, ये different mood convey कर रही है, ये लेकिन grass है, greenery है, वो बात हो दिए, तो ये जो picture है ना, ये different mood convey कर रही है, ये उस वाले से different है, ठीक है, अच्छा, इसके इलावा, ऐसा बोला जाता है, कि different color देखके ना, बंदे का जो ये different mood set होता है, तो वो, ये communication design जो पढ़ते हैं, उन लोगों को ये बात पढ़ाई जाती है, जो designers होते हैं, कि जी, कुछ खास color होते है जिनको देखने से आपको भूग लग जाती है, ठीक है, तो आप देखें, जितने भी restaurants के जो board वगरा आपको नजर आएंगे ना, जैसे ये McDonald के FC वगरा, इसमें red और yellow का एक खास shade इस्तमाल होता है, ठीक है, और उस shade के बारे में ऐसा कहा जाता है, according to the designers, जो communication design है, कि जी, उ ठीक है, यही वज़ाएं कि TCS का जो red है, वो KFC के red से मुक्तलिफ है, और जो TCS का red है, वो आपका जो Ferrari का जो red है, उससे मुक्तलिफ है, ठीक है, जो Ferrari वाला red है, वो इक different mood गन्वे करता है, red color का ये खास shade है, जिसको देखके आपको जो ना, शहवत फील होती है, ठीक है, तो Lady in the red लिखेंगे तो आपको ये पूरा एक testimony मिलेगी, कि जी वो जे ना, जो European agents हुआ करते थे, वो क्या करते थे, कि एक बंदी होती थी, red color उसको पेनाते थे, उपर से नीचा, red lipstick लगा के ना, और उसको scene में छोड़ देते थे, तो सब लोगों की तवज्जह उधर होती थी वो पीछे अपना काम कर जाते हैं, तो वो Lady in the red का एक concept है, James Bond के हर episode में आपको वो देखने को मिलेगा, कि जी एक बंदी होती है, वो आती है, ये खुद अपना ताशमाश खेल रहो होता है, वो आगे धर बैठ जाती है, और वो आगे धर बैठती है, सब लोग डिस्ट्रेक आप सुनते हैं, तो उससे भी आपका mood set होता है, उससे भी आपका mood change होता है, अच्छा जी, be instantly recognizable, आपकी image जो है, रेकिनाईजबल होनी चाहिए, मिसाल के दोर पे phone की है, आपको कोई भी ऐसी पिक्चर नहीं है, जिसको देख के आपको पता ना चलेगी ये phone है, किसी भी एक portrait mode की जगा ये land escape mode में पढ़ा है, ठीक है, तो यहाँ पर कोई भी ऐसी image नहीं होगी, जिसको देख के आप recognize ना कर सके, ठीक है, मिसाल के तोर पे बिरियानी की, दुकान में आपने photo लगाई है, बिरियानी की, लेकिन आपने इतना उसको zoom in करके लगाई है, कि सर्फ चार दा macro होता है ना जो बिल्कुल zoom करीब से होता है, बेल अभी macro बिरियानी का तो आया नहीं, लेकिन macro image कुछ जिस तरह की होती है, कि जी बहुत वो zoom in करके ना, यहाँ देखें, आखों को बिल्कुल zoom in कर दी है, अच्छा ये, इसको आपको recognize करने में मुश्किल होगी, कि ये क्या पूरी body ने दिख रही तो आपको ये अंदादा लगाना मुश्किल है कि किस किस कि मक्ही है, और अदर एंड ये वाली मक्ही जो है ना, इसको देखके फॉरण पता चल रहा है, कि यार अच्छा ये, मतलब किस किस कि मक्ही है, जैसे ये वाले को देखके आपको easily पता चल र पाएं, कि ये क्या चीज़ है, तो easily recognizable होना चाहिए, आपकी photo को न, अब देखें, ये भी काफी ज़्यादा इन्होंने zoom कर दिया है, तो नहीं पता चल रहा है कि ये कौन सी वाली मक्ही है, नहीं recognize हो पा रहा, well, तो हम वापस आ जाते हैं अदर, अच्छा, तो last but not least, fit the color palette, color पैलेट एक चीज़ होती है, जी कि हर वेबसाइट का न, जैसे इस वेबसाइट का जो color palette है, वो डार्क डार्क है, तो अब देखें, फॉन की भी इन्होंने photo और जगा डार्क डार्क ही लगाई है, ठीक है, मिसाल के तोर पे, देखें, इसका background जो है न, black है, इस जग़े त आप लोग जो इससे पहले task वगरा बनाते रहे हैं, तो जिन लोगोंने CSS लगाई है, तो आपने वो देखा था कि वो बिल्कुली एक गोलागंडा वाली feeling करा रहा था, तो उस तरह की जो website होती है न, इसमें मैं क्या लिखूंगा तो आएगा, unmatch, unmatch color palette, तो इस तरह की website आई नहीं है, वेल, color palette की चलो examples नजर आ गई है, देखें, यह जो website है, इसके अंदर एक, दो, तीन, चार, पाँच color इस तमाल हुए है, तो यह इसका color palette है, ठीक है, अच्छा palette वैसे अंग्रेजी में कहते हैं, उसको जो वो, जो आपने पुराने जमाने में painter's के हाथ में देखा होगा, एक वो plate के जैसी होती थी, उस पे वो छोटे-छोटे-छोटे ना, गोल-गोल बने होते हैं, तो उसके अंदर colors होते हैं, I'm not sure, अगर मैं palette लिखूंगा न, यह रहाँ, यह आ गया न, तो यह इसको कहते हैं, color palette, color palette हम इसको कहते हैं, लेकिन website की जब हम बात करते हैं, तो website के अंदर, यह हो गया color palette हमारा, कि जी यह black है और यह gray है, अच्छा फिर उसका ratio होता है, कि कौन सा वला कितना है, इसका एक जो, वैसे तो ratio कुछ भी हो सकता है, लेकिन इसका जो ratio चलता है, जातर, वो चलता है, 10, 20 इस तरह करके होता है, एक तो 60-40 नहीं होता, 60-40 नहीं होता, 40, 30, 20, 10 यह होता है, 40, 30, 20, 10, यह इस तरह का एक ratio होता है, तो अब आप इसमें देखें कि 40% जो color है, वो शायद वो तो black ही है, ठीक है, और उसके बाद 30, जो 40 के बाद 30 होता है, वो भी थोड़ा dark gray ही है, आप देखें background के अंदर ना black और gray का एक mixture है, तो 40 और 30 तो यह दोनो है, और 20 और 10 में ना शायद 20% color यह वाला है, यह hello के अंदर 20 यह आ रहा है, ठीक है, और 10% शायद यह gray जो है ना यह शायद 10% है, अब यह क्योंकि इसमें 5 है तो जाहर है वो यह वाला ratio तो नहीं होगा इसका 40, 30, 20, 10 नहीं है, लेकिन यह ratio कुछ भी हो सकता है, यह doesn't matter कि यह ratio क्या होगा, वेल, अच्छा इसके लिए ना आपके बहुत सारी website भी है, जहां से आप क्या कर सकते है, color hunt के नाम से यह website मैंने open किये, अच्छा, तो मैंने कहा कि जी मुझे ना क्या चाहिए, light color में चाहिए website और मुझे चाहिए nature के लिए website ठीक है, एक happy colors होते है, चलो happy colors लगाते है, ठीक है, मैंने का मुझे happy वले चाहिए, और यह क्या हो गया, happy और मैंने क्या लगाया था, light लगाया था, ठीक है, अभी देखें, यहां पर dark वले colors भी शो कर रहा है, अभी मैं इसको light लगा यह फिर dark वले गायब करते हैं, ठीक है, यह सारे light colors आगया और यह सारे happy colors आगया, यह happiness वले colors हैं, अच्छा, गर मैं happiness को change कर दूँ यहां से, और इसमे sad color लगा दूँ, sad वले तो इसमे है, wedding, wedding लगते हैं, light colors है, यह मुझे wedding वाले, तो यह आप wedding वाले color देखने आ गया है, ठीक है जी, और इसमें यह popular का भी एक tag इन्होंने यह लगाया है, किसी popular, इस month popular कौन से color palettes रहे हैं, तो आप देख रहे हैं, क्या जबरदस इन्होंने इस color की combination मनाई है, तो यह चारों का जो RGB value है, यह आपको मिल जाती है, अब यह RGB value क्या चीज़ होती है, अब हम CSS पढ़ेंगे तो हमें बहतर अंदाज़ा हो जाएगा, कि यह क्या चीज़ होती है, वैल, तो यह हमने देखा कि fit the color palette, तो कोई image जो है कोई image है, वो बिलकुल dark सخت किसम की red image इसके बीच में बने लगा दी, तो this is not good, ठीक है, मुझे चाहिए कि मैं इसके color palette को follow करूँ, और इसके accordingly, मिसाल के दोर पे अगर मैंने tweeter का logo इसके उपर लगाना है, तो शायद मैं कोशिश करूँगा कि मैं इस color में लगाँ, yellow color में तो अब यह 40% जो ही है, तो background पर यही होगा, obviously, तो अब यह पूरा background आप imagine करें इस color में, तो और yellow वगरा से उस पर शायद लिखाई हुई भी होगी, yellow color से शायद लिखाव होगा, अचा black भी थोड़ा इस्तमाल होगा, जायर है, paragraph में तो black होगा फिर, क्योंकि यह पूरा ही information में यह देखें, यह देखें, चोटा साइए इन्होंने apple बनाया वे, बट इन्होंने color palette पही बनाया वे, जो gray color से इन्होंने text लिखा था, उसी gray color से यहाँ पर बनाया वे, ठीक है, इन्होंने social वाला वो नहीं दिया वह, यह आप बाकी के जो logos देखें, अचा यह लोगो वाइट नहीं है यह हलका असला एक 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 ग्रे इक यह ठीक थो सी कलर मेरे लोगों का पैलेट से एउट हो जाता ना यह तो वाइट करते यह है सप्धों करतें कलर पैलेट को इस धान पर आगा होगा, यह इस त hop करते USDA को hesitation नाओ इसलिए हम बात discuss कर रहे हैं ठीक है तो अब इसका अगर हम color palette copy करेंगे ना यहां से तो हमारे पास जो ना यह पिका color तो 40% तो यह आ गया सबसे पहले यहां पर color palette की हम बना सकते हैं क्या इसको हम change तो नहीं कर सकते हैं क्या नहीं change नहीं कर सकते हैं इसको color palette builder मैंने लिखा है तो यह color palette जरा हमना यह apple वाले का उठाके जरा चेक करते हैं कि क्या बनता है इसका color palette क्या हो गया भाई इसको पता नहीं खोली नहीं रही है जो अच्छा खुला था बस मैं bounce back होने ही लगा था कि खुल गया अच्छा यहां पर ना modify करने का option है तो मैंने वह color एक copy किया था यहां पर लाके मैंने paste कर गया सही है अच्छा यह मैंने copy कैसे किया था यह extension है यह अब देखें यह extension है इसका नाम क्या है भला pick color from page यह extension का ना होगा ठीक है तो मैंने क्या किया है कि जी pick color not like that pick color from page और यहां पर आके ना मैंने यह जो इनका black color था यह मैंने इनका copy किया और यह black color को मैंने यहां पर लाके इधर paste कर दो हूँ तो यह black color मेरे पास आ गया अच्छा black color का एक shade और भी है इनके पास जो थोड़ा सा नीचे है इस से तो मैं इस shade को भी copy करता हूं इस shade को भी मैंने copy किया और यहां पर लाके यह दूसरे पर मैंने लाके पेस्ट कर दिया ठीक है अब आप देखें ये दोनों ब्लैक थोड़े थोड़े डिफरेंट है प्रोजेक्टर पर तो शायद दोनों एक ही लग रहा है थोड़ा सा फर्क है लेकिए अच्छा उसके बाद ये जो जो ग्रेज का कलर है ये मैं उठागे ले आता हूँ ये मैंने इसके ग्रेवला गलर कॉपी कट लिया यहां से और ये नंबर तीन पर जो नहीं ये ग्रेवला ये कलर आगी है अब एक ये तीसरा गलर है इसका और इसमें कौन सा कलर इस्तमाल हुए है बलू इस्तमाल हुए है लोगो भी उठा लेते हैं जरह हम और कॉन सा कलर इसमें इस्तमाल हुए है बस खतम कि यही कलर ने है इसके नहीं में जिसका जो खरेव पैलेट में इंक्लूड नहीं होगा बस और तो कोई कलर नहीं है इसमें राइट सभी है वाइट भी है बड़ वो हवर करने पर आता है तो अच्छा और यह जो हमारे पास लास्ट मैंना इसको मैं डिलीट कर देता हूं अच्छा अब इसमें रेशो हम अगर देखेंगे अच्छा इसमें रेशो साइट करने का ऑप्शन नहीं आ रहा है इसमें रेशो करने का उप्शन नहीं आ रहा है पैल है अगर अस्टिल रेशो देखेंगों इसका सबसे ज्यादा है इसको हम कर देंगे पहले नमर्प इसका सबसे ज्यादा है नमर डो ग्पे जो रेशो वह वह इस वाले का है जो थोड़ा सा डार्क ब्लैक है ठीक है यह लाइट ब्लैक जो बॉड़ी के पीछे है क्योंके यह तो यह सबसे ज्यादा एरिया कवर कर रहा है और यह जो डार्क ब्लैक है यह उपर हेडर के अंदर मौझूद है तो यह उससे थोड़ा कम एरिया कवर कर रहा ह और नमबर थ्री पे जो वो ग्रे कलर है सही है नमबर थ्री पे ग्रे कलर है और नमबर चार पे जो हो हमारा ये ब्लू वाला जो कलर है कि जी जो लिंक्स वगर रहे हैं ये जो बटन्स वगर रहे हैं इन में ये इस्तमाल हुआ हुआ है सिरफ और सिरफ बाखी कई और स्तमाल नहीं गुवा बार टो यह अपिल की जो वैबसाइट है यह आप इसका यह assessing अब सिप्लार पयलेट को अगर मैं एक्सपोर्ट करना चाहूं तो कर सकते हम ऐसर प्रॉट यह इसको gefector कर दिया मैंने इसको ठीक है मैं आपको तरह और भी दिखा देता हूं एक चीज आ फिक्मा एक आप है तो चैट आप डिजाइन ठीक है जैट आप फिक्मा यह लिखाना रहा है आप नहीं यार वैदर एप लिख देता हूं चैट में कुछ आ नहीं रहा है तो यह आगे है अच्छा तो डिजाइनर ना आपको यह फिक्मा बना के भी देगा यह फिक्मा जो है इसको प्रोटो टाइपिंग एप भी कहते है यह देखें यह खुल के आ गया यह मेरे पास ना किस तरह का होगा जी आचा इसमें IOS पर किसा दिखेगा यह आई ex जैसे वाला जो यह वाला जो आइटाम भी रेसे खौल के दिखाया था यह जो चार कलर वाला यह क्या होगवा इस तरह से नanorat ईसे यहांपे एक साइट प्रैप लगाव होगा वैसा थो पोरा यहां पर आ देखे रहा है कि पूरा अचा अब इसमें की है कि जाओ जाओ अच्छा यह सारे कंपोनेंट्स हैं जो इसके अंदर हो इसके अच्छा यह देखो आगया ना कलर पैलेट यहां पर यह यह तो इस तरह कर दियाओ है क्योंके मोबाइल फॉन में दो मौड्ट होते हैं डार्क मौड्ड और जो ना तो डार्क मॉड का कलर पालएट अलग है और उसका कलर पालएट जो वा लग Rover ठीक है अचा इस कलर पालएट के नाम होते हैं primary secondary suturnary और पतनी को अर्डम्राकरई तो यह तुमाम का तुमाम जो color इसमें इसमाल हुआ है नहीं उसका यहां पर आपको reference दिया हुए यह सारे components बनाए है तो आम तोर पर आपको जो designer जो design बना कर देगा रहा है वो आपको कुछ इस तरह से देगा ठीक है अब यहां पर देखें जो background में जो image इस्तमाल हुई है वो अलग पड़ी है यहां पर picture जो इस्तमाल हुई भी वो अलग पड़ी है जो इनके cards वगरा है वो अलग-अलग पड़े में और यह complete screen देखनी है मुझे तो मैं इज़र iOS पे आने हूँ यह complete screen यह उन्ही component से मिलके बनी है ठीक है तो पहले अब अलग-अलग component बनाएंगे एक-एक करके HTML, CSS के साथ और फिर उसको आप एक साथ merge करेंगे यह नि प्रोग्रामेटिकली, obviously कि जी वो weather की API कॉल करेंगे आप वहां से जो weather है उसके accordingly आप यह तो जैसे अगर यहां पे आप देख रहे हैं न कि यहां पे वो बारिश वाला एक photo है और यहां पे वो बादल वाली photo है, wind वाली यहां पे जो बारिश के साथ सूरज वाली photo ह तो depending on that कि क्या weather है, आप कोई एक photos की जगा दिखाते थे, ठीक है, इंशालले इस तरह की apps हम बहुत जल्दी बनाने लगे हैं इस class में, तो आप सब लोगों ने जो है न, well, वापिस आ जाते हैं हम हमारे book पे आ जाते हैं वापिस हम हाँ, ठीक है रहना है, वागना नहीं है, storing image in your site, storing image in your site में इन्होंने बताया है कि एक आपने न फोल्डर बनाना है अपनी website में, image के नाम से या IMG के नाम से, तमाम की तमाम photo आपने उस फोल्डर के अंदर रखने हैं, ठीक है, image का tag इस्तमाल कैसे होता है, यहाँ पे इन्हो लोगोंने लगा के देखी है, image, यह वाला tag सब लोगोंने लगा के देख लिया है, आप लोगोंने, online is not recommended, right, अभी मैं आपको चलो करके दिखाता हूं, कि वो क्या चक्कर है, नहीं हो जाता है वैसे भी, लेकिन there is a problem ना, उस वाली अप्रोच में एक problem है, के, यह मैंने जी एक जो है ना, वो बना दी, एक basic website बना दी, इसमें एक heading लगा दी है मैंने, HTML5 images, सही है, और यहाँ में मैंने क्या लगाना है, IMG का tag, अब यह मैंने क्या कि है, IMG लिखके tab दबाया तो वो खुद ही हो गया, अब यह SRC मेंने मैंने देना है source, image का source देना है मैंने, अब मैं जाओंगा Google पे, और Google पे जाके ना, मैं image कोई सी भी search करके ना, मैं जैसे यह मेरे पास एक image है, ठीक है, अब मैं क्या करूँगा, right click करके, right click करके मैं open image in new tab करूँगा, सही है, open image in new tab जब मैं करता हूँ ना, तो यहाँ पे इसका URL आ जाता है, image के, ठीक है, इस URL को मैंने क्या किया, copy किया, और copy करके मैंने यहाँ पे SRC में लागे paste कर दिया, ठीक है, अब इस से यह image display तो हो जाएगी, इस नाट recommended, ठीक है, इसको मैं चला के दिखा देता हूँ, यह image बिल्कुल सही display हो जाएगी, लेकिन problem उसमें क्या होगी, वो भी आप से मैं जिकर कर देता हूँ, ठीक है, यह image हमारी display हो गई, अब इसकी मैं विर्थ अगर इसकी मैं कर देता हूँ भी 500 पिक्सल, तो यह जी अगर मैं back करूँ जरा, अगर मैं एक step back करूँ, यहना यहाँ पे, तो यह Google search में जो images आती है ना, वो असल में किसी ना किसी website से उट कर आती है, ठीक है, जैसे यह image हो गई, अब इस image बिज़िट का भी बटन बनावा है, अब यह कोई article है, what is image processing करके कोई article है, अब मैं इसको खोलूँगा image, यह copy करूँगा, copy हो जाएगा, मैं visit का बटन दबाता हूँ, अब देखें, यह article है, अगर यह article यहाँ से delete हो गया ना, somehow, तो यह image भी खतम हो जाएगी, है ना, और once यह image खतम हो गई ना, तो मैं यहाँ refresh करूँगा, मिरे पास image loading ही होगी, तो जब तक यह image इस इंटरनेट पे इस location पे मौझूद है, जब तक ही मुझे वो मिलेगा, अगर जिस दिन यह image इंटरनेट से उधर से गायब हो गई ना, अब देखें, अब किसी भी image पे मैं click करूँगा, तो अब देखें, यह कोई website है, dream line, dream times करके, यह वहाँ पे यह मौझूद है, ठीक है, जी, अब मैं वही करने लगा हूँ आपको, कि यह image आपने क्या करनी है, इस image पे आके दोबारे इसको right click किया, open image in new tab, और open image in new tab करने के बाद इधर से आपने यह copy नहीं करना ही हुआ रहा है, बलके आपने इधर आके right click करना है, और save का button दबाना है, ठीक है, save image as, कर सकते थे, मतलब इधर खड़े होके भी right click करेंगे ना, तो save as का option आ रहा होता है, ठीक है, यह रहा, लेकिन इसमें छोटे size का वो हो जाता है, उसका reason यह है, कि यहाँ पे इस जगह पे Google, इसकी image को छोटे size का दिखा रहा होता है, because of copyright reasons, ठीक है, यहाँ पर यह full size की खुली यहाँ पर आके आपने save का बटन दबाना है, तो यह बिल्कुल सईसे होगी, तो save image as का बटन दबाया है मैंने, तो यह मेरे पास खुल गया, डाउनलोड में यह automatically save हो रहा है, मैंने save का बटन दबा दिखा, यह download में क्या हो गया, save हो गया, अब आ जाते हैं जी, ज़रा download में ठीक है जी, यह मैंने खोल दिया और यह मैं चला गया, डाउनलोड में, अब डाउनलोड में गया तो यह देखें, यह वाली फोटो यहाँ पर आ रही है, इसको पहले तो मैं rename कर देता हूँ, मैंने कहा दिया कि जी, photo.jpg, इसको मैं कहा देता हूँ कि camera.jpg, ठीक है, छोटा नाम रखने के लिए, ताकि वो लंबा चोड़ा नाम है, तो इस वाज़े से इसको मैंने छोटा कर दिया, ज़रूरी नहीं है छोटा करना, करना चाहें तो कर सकते हैं, आच्छा, और यह मैंने इदर लाके इसको paste कर दिया, ठीक है, ड्रैग करके drop कर दिया, चाहें तो आप SRC पे जाऊंगा मैं, और dot slash लगाऊंगा ना, नीचे camera.jpg आपरी, यह VS Code फोल्डर में देखके खुद ही मुझे बता देता है, यह मैंने सेलेक्ट कर लिया, और अब मैं जब वापस हाऊंगा यहां पर, तो यह बिल्कुल उसी तरह यहां पर image मुझे ही नजर आ रही है, ठ इंटरनेट पर यहां मौझूद था, वासे डिलीट भी हो जाए, मेरे पास से यह डिलीट नहीं होगा, मेरे पास यह रहे गाए, ठीक है, अच्छा, अब इस फोल्डर से तो डिलीट होगा, फिर तो खतम हो जाए, ठीक है, अच्छा, यहां पर आपने IMG का एक फोल्डर ब अब यह इस तरह करके लगे लिए, तो वापिस जाता हूं इदर, इसको इसको मैं रीफ्रेश करता हूं, यह बिल्कुल सही है, ठीक है, बिल्कुल उसका पॉपी राइट आएगा, अब उसके लिए ज्यों तरीका इस्तमाल होता है, वो क्या होता है, स्टॉक इमेजिस, फोटोस आप लिखेएगे नू, तो कुछ वैपसाइट्स होती है, जिनका काम ही होता है, फोटोफ़ो पेचना काम होती है, तो आप डखें यह एक आ रही है यह यहाँ पर स्टोक, पिक्सल के नाम से एक आ रहा है, अनि स्प्लेश मैं बड़ा यूश करता हूं, तो चलते ह यहां पे अपने साथ में यह फ्री भी लिखते रहे हैं फ्री स्टॉक फोटो राइट क्योंकि वह कुछ पेंड भी होते हैं इस तो यह यहां पने कुछ भी बात लिखनी है मिसाल के दौर पर मैं मॉबाइल फून की वेब साइट बनाना चाहरा हूँ तो मैं यहां पर फोटो काफी सही है यह आप देखें अच्छी फोटो सारी आ गई है तो अब आप किसी चीज़ का नाम लें और यह आप वह मौझूद होता है कि बहुत बड़ा है इनका डेटाबेस होता है मैंने का कि जी रेस्टरांट की फोटो मुझे चाहिए रेस्टरांट की चाहिए यह पोटो खान का बटन अरहे है आर account का बटन ऑन रहा है तो और इस और इसको मैं ऑपन करता हूँ दो यह अच्छा खासा ना साइज में यह बड़ी इमेज उती है अब आप देखें इसको मैं जूम इन करूंगा तो यह अच्छी खासी मतलब quality है इस ठीक है लिए डीटेल इसकी अभी तक miss नहीं हुई है इतना zoom करने के बावजूद भी न तो इसको मजीद भी zoom कर सकता है तो मैंने इसको अच्छा खासा अब जाकर कहीं इसकी डीटेल मिस होना शुरू हो रही है इस पॉइंट पर आके तो काफी डीटेल फोटो होती है अगर मैं इस जग पर इसको जूम इन करूं तो आप देखें बड़ी अच्छी डीटेल्स है इसके अंदर काफी बड़े साइस की में जाई है तो अब जहां पर भी मुझे इस करनी है माँ पर मैं क्या करूंगा इसको डिपेंडिंग ओन के जो ना मुझे कहां पर स्तमाल करनी है इसको मैं री साइज कर लूँगा छोटा बड़ा कर लूँगा अपने हिसाब से इसको मैं जी यार अभी वो छोड़ो ना क्या पाइद है अच्छा इस इमेज का साइज भी देख लो टू पॉइंट फॉर एमबी है ठीक है यह भी एक देखने वाली चीज़ है कि टू पॉइंट फॉर एमबी इस वेरी लार्ज साइज ठीक है इसका जो साइज होना चाहिए ना वो इस से आपने उपर कभी भी नहीं जाना अच्छा यह तीन सो चार सो के भी इस इनफ साइज के इसमें आपकी बहुत अच्छी क्वालिटी की फोटो आ रही होती है यानि जितनी मिसाल के दौर पर यह आईफोन की वेबसाइट पे मैं जाता हूं और इसका जो सबसे टॉप पर यह लगी विए काफी अच्छी खॉल्यटी फॉटो है अगर मैं राइट क्लिक करके इसको इंस्पेक्चिन करूँ ना इसकी और मैं इस फोटो यार यह का हूँगए इसकी मैं inspection करके न अगर इस photo को मैं check करूँ कि ये photo क्या लगाई भी है अच्छा ये photo नहीं है तो video लगाई भी है ये video लगाई भी नीचे जलता है photo या जैसे ये photo है ठीक है तो देखें अब ये 600 पिक्सल की photo है अब ये 600 पिक्सल की photo है और इसका जो size है वो अब देखें 185 के भी है इस photo का जो size है ठीक है और हम आगे चलते हैं यहाँ पे कुछ और भी इसने बंदो बंदों की photo लगाई भी है जैसे ये एक photo है कितनी अच्छी quality की photo है इसको हम जरा inspection करते है कि क्या इसका size है 1.9 MB इसका size है ठीक है थोड़ा बड़ा size है ये बट आप इसको देखें ये photo लगी भी ये काफी नीचे तो जब शुरू में page load होता है ना तो ये photo नीचे load होने का time इसको मिल रहा है ठीक है जो top वाली photos होती है है वो ज्यादा critical होती है वेल अच्छा इसी तरीके से ये जो इन्होंने photo लगाई वी है इसको भी ज़र हम inspection करते हैं इसकी ये photo जो है इसका size है छे सो के भी sizes है तो ये काफी high quality images है और ये camera को यहाँ पर demonstrate करते हैं तो camera को demonstrate करते हैं ना इन्होंने तो थोड़ा सा जो है ना size में यह उपर गया है इस वाली image को भी ज़र हम inspection कर लेता है कि क्या scene है इसका तो यह 700KB है 700KB की image लगी भी है ठीक है यह वली जो image है अच्छा यह image भी काफी सही है इसकी भी inspection कर लेता है कितने size की है यह image यह भी 1.7MB की image है ठीक है तो apple की website में जाता का हमने देखा है कि यहां पे 300-400KB से लेकर और 1.5-1.67MB तक की भी photos मौझूद है बट हमारी photo इससे भी बढ़ी है हमारी photo जो है वो इससे भी बढ़ी है हमारी photo है 2.4MB that is a lot और खास तोर पर अगर मैंने भी photos download करूंगा उन तमाम photos का जो size होगा वो इसी तरह से ही होगा size बढ़ा होगा उसका अच्छा इसको मुझे क्या करना है इसको मुझे optimize करना है optimize की तरफ हम आते हैं लेकिन उससे पहले हम जरा book में चलके न यह बात इसकी पढ़ देते हैं कि यह क्या बता रहे है ठीक है यह image हमने लगाना सीख लिया at this point आगे चलते हैं जी इससे हम height and width of image height or width change करने के लिए हम क्या लगा सकते है height or width का attribute लगा सकते है बट यह height or width का attribute right now कि जी मैंने वो picture बड़ी थी मैंने 500 pixel लगा है picture छोटी हो के नजर आना शुरू हो गई this is not the thing ठीक है यह जो आपका attribute है विर्थ का यह इस चीज के लिए नहीं बनाया गया ठीक है यह करना मुनासिब नहीं है जो मैंने यह किया है असूलन क्या होना चाहिए जो मेरी image है उ और मैं ठीक है अगर मैंने यह image इतने size की दिखानी है तो यह image इतने ही size की होनी चाहिए इससे बड़ी या छोटी नहीं होनी चाहिए ठीक है अगर मैंने width लगा कर इसको size को बड़ा किया असे तो बड़ी होके दिखतो जाएगी screen पर यह लेकिन blur हो जाएगी अगर कोई downside ही होगा कि जी वह image तो वह 1000 पिक्सल की है तो size तो उसका जो होगा वह 1000 पिक्सल के हसाब से होगा यह के बी में जो साइज है storage जो वह capture करके बैठा यह लोड़ हो जितने के बी लोड़ होगा अच्छा इसको भी मैं आगर आपको दिखाऊ ना इसमें एक चीज मैं आपको कर तो मैंने का जी के slow 3G और slow 3G करके मैंने इसको refresh किया अब अच्छा यह वो live वाले से चलाओंगा ना फिर काम करेगा इस पर काम नहीं कर रहे हैं साइज है यह live go live करके मैंने चला है इस पर यह काम करेगा यह file वाले पर direct शायद यह साही काम नहीं करता अच्छा जी slow 3G मैंन लोड होगी है अभी टाइम लग रहा है लोड होने में अब यह image आप देखें किस तरह से लोड होगी ठीक है time लगा है इसको लोड होने में मैं इसको दोबारा disable केशे कर दता हूं कि क्योंकि image को यह रख लेता है और मैं इसको दोबारा refresh करूंगा ना देखें यह आप कर रहा है इसका तो मैंने एक और यहां पर जो ना food.jpg के नाम से एक और यहां पर फोटो लगा लगा दी मैंने ठीक है क्या हो रहा है हां यह मैंने भी डाउनलोट की थी वो है नहीं इमेज के फोल्डर में अच्छा यह जी आ गई है नीचे हमारे पास अच्छा यह क्योंके साइज इमेज का बहुत ही बड़ाई है यह साइज इमेज का ना बहुत ही बड़ाई है अच्छा यह मैंने डिसेबल केशे किया हुए और स्लो त्रीजी किया हुए और अब मैं च्छोटी इमेज में फील नहीं हो रहा था यह बड़ी इमेज में जादा फील हो रहा है अच्छा एक चीज और भी मैं आपको दिखाना चाहूंगा इस पॉइंट पर फिर भी इस तरह की होगी मिसाल के दौर पर मैंने का कि विर्द जो आपकी हो जाए 500 पिक्सल हो जाए चाहिए 500 पिक्सल में इसको दिखाऊ मैं जितने में भी दिखाऊ यह इमेज असल में है तो साइज में बढ़ी ना 2.4 MB साइज है यह देखें अब जब भी इस तरह होगी है क्योंकि डाउनलोड पूरा 2.4 MB हो गई है 500 पिक्सल की मैंने दिखाई है तो यह जो विर्थ है इन दोनों फोटो की वह एक जैसी हो गई है लेकिन आप देखें एक फोटो इसमें से जल्दी लोड होती है मैं दोबारा रिफ्रेश किया इसको ठीक है तो पहले यह वाली लोड होगी फिर उसके बाद वह पड़ोस वा अब यहां पे नीचे आया ननेटवर्क में आप सोर्स जड़ा देखें तो यह जो जो वाइलेंस ने डाउनलोड किये न उन सब का यहां पर नाम बता रहा होता है और उन सब को लोड करने में इसको टाइम कितना लगा वो यहां बता रहा है अब देखें यह 40 सेकंड हो गय है ठीक है यह 2.4 MB की है ना यहां देखा अब कंप्लीट हो गया अब लोडिंग इसकी कंप्लीट हो गई अच्छा अब मैं इसको देखें दरा के लियर करके ना और इसको मैं दुबारा से रीफ्रेश करता हूं यहां पर देखें वो पूरा टाइम यह काउंट कर रहोगा कि कि इसको टाइम लग रहा है लोड होने अच्छा यह मैंने वैब साइट को रिलोड कर दिया अब यह लोड होना शुरू हो गई मैं वैब साइट पर ही अब यह देखें ने टाइमर यह चल रहा है किसी कितनी देर में लोड होती है अब यह अब यह अब यह अब यह अब यह स्लो थी जी पर मैंने इसको किया वह स्लो थी जी में हटा दूँगा तो यह निजबतां जल्दी लोड होगी क्योंकि मारा इंटरनेट 16-17 अमभी का तो है आई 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 यह अब देगे कितना जादा सा टाइम लगा है तो यह मुबाइल फून पगर है पर कभी आपके पास पर स्लोई आ रहोता है त्रीजी आ रहोता है सम्टाइम हमेशा जरूरी नहीं है कि आप अच्छे अच्छे नेटवर्क पर होगा अच्छा इसको मैं अगर हटा देता नो थ्रॉटलिंग कर देता हूँ तो यह क्या होगा कि नहीं थोड़ा जल्दी लोड हो जाएगा ठीक है लोड होगया एक ग्लिम्स में लोड होगया ठीक है ग्लिम्स में लोड होगया खतम होगया क्योंकि हमारे इंटरिजी और सिगनल पूरे आ रहे होंगे उसके अंदर तो इसको कितना टाइम लगेगा इस पर भी ओवर अल्ट इसने कोई 10 सेकंड के गरीब लगा देना है दस से भी उपर निगल गया ठीक है इसमें मैं हाथ से यहां पर के बीपीएस भी लिख सकता हूं इतने के पीपीएस का इंटरनेट आ रहा है या इतने अंबी पीएस का इंटरनेट आ रहा है तो वह भी मैं हाथ से भी लिख सकता हूं वह बात तो वह उतने परी simulation करके मुझे दिखा देओ अब हम इसी पर आ रहे हैं अब यह आगे जो ऑप्टिमाइज वाला चक्कर है न तो यह हाई 10 विड्ट हो गया कि एक्चुल उसी साइज क्यों नहीं चाहिए में जब भी वो करते कैसे हैं वह एक सॉफ्ट्वेर एक-दो चीज़ें आप्टिमाइजेशन किस की सीज़ में होती वह देख रहे हैं भी हम उसके बाद हम सॉफ्वेर को देखते हैं कि फोटोशॉप एसल में वह सॉफ्वेर ठीक है नहीं उसको इमेज को हम साइज छोटा करेंगे उसका हाँ ये बड़ा अच्छा है नोने सवाल पूछा कि जी अगर तो वह हाइट और विट लगा के हम छोटा बड़ा नहीं कर सकते हैं इमेज को तो हाइट और विट है क्यों इन दा फस्ट प्लेस अब इसका भी जवाब नहीं पर चुपा हुआ है अब इसके जवाब मैं आपको बताता हो कि क्या यह है यहां पर एक अदद मैंने paragraph कापी किया सब्द मैं एक paragraph images से पहले एक paragraph इन दोनों images के दर्मैन में और एक paragraph इन दोनों images से पहले जाहिरे इसी तरह का एक structure होता है हमारे पास हमारे पास कभी भी है जाहरे है ऐसा तो नहीं होता कि गो रहु हिए सिर्फ टैक्स्ट ही चल रहा एक combination होता है images का और text का combination होता है तूइ अभी इसके इंदर हुरत define हुई ही है अभी इसके अंदर क्या हुई है विर्ट डिफाइन हुई भी है अच्छा विर्ट डिफाइन हुई भी जब होती है ना तो आप देखते हैं कि क्या होता है अच्छा वह स्लो त्रीजी तो जब तक मैं लगाऊंगा नहीं जब तक यह सही चलेगा नहीं खीक है श्लो थ्रीजी पर ही वो डिमोंस्ट्रेशन हमें पता चलेगी सही दरा से अधर वाइस हमें वह पता नहीं चलेगी तो यह मैंने डिसेबल केशी कर केशे कर दिया और मैंने इसको कह दिया के जीफ श्लो 3जी अब देंगे क्या होता है एम्टी केश है, हाट रिलोड अब यह image की न जगा छोड़ दी है इसमें आप देखें हैं यह अलग है image अभी load हो रही है लेकिन इसको पता है कि यह कितने size की image है इसने जगा छोड़ दी image की अच्छा अब मैं another end क्या करता हूं कि इसमें से यह wills अटाव दोनों बसे अटाव दीना तो जब मेरा page load होगा न तो यह सारे का सारे text तुछा न चपकाव आएगा यह क्या हुआ यार हमारी असल में यह photo न बहुत बढ़ी है इस photo का अटादत है इस ही कोई इस्तमाल करता है ठीक है यह पूरी तरह से हमारी website load हो गई है अब इसको मैं क्या करता हूं इसको मैं refresh करता हूं यह वाली जो चीज है ना कि पहले यह तीनों text चपकाव आता है और फिर जब image load होती ही तो यह यह भागता है तो यह वाली चीज से बचने के लिए हम ना इसमें विर्ट लगाता है उसका reason देखें क्या है उसका reason यह है कि हमारा html ना पहले load हो जाते है मिसाल के दोर पर यह paragraph और यह image और यह paragraph का जो यह टैक्स है जो यह elements है यह पहले load हो जाते है अच्छा इसके src के अंदर जो है थोड़ी तेर में load होता है वह तो size बड़ा है उसका वह जब completely image load हो जाएगी जब इसको पता चलेगा के जी यह क्या चक्कर है तो अब मैं क्या करता हूं इसको दोनों को मैं विर्ट असाइन कर देता हूं 500 pixel सभी है दोनों को मैंने यह विर्ट असाइन कर दी अच्छा अब जो रहा निस्बतान यह वाली चीज क्या हो जाएगी reduce हो जाएगी ठीक है अच्छा यह पूरी तरह load हो गई है और अब मैं इसको क्या करूंगा refresh करूंगा तो refresh करते ही ना आप देखेंगे क्या रेकिया? आ, यह अभी पी ≪ है रिज्द आइख हो है है रिज्द है ह मैं यह पर हाइट लगानी पड़ेगी जब तो वह पाईट उसको पता ही नहीं चल रही इलिए हाइट भी चलें इसकी हम लगा देते हैंए 500 पिक्सल अच्छा ये height और width मैंने दोनों लगाई है न अब ये image हो जाएगी pixelate अच्छा अब मैंने इसको क्या किया दुबारा से refresh करता हूँ मैं इसको तो आप देखेंगे कि वो वाला phenomenon नहीं हुआ वो चपक के नहीं है डायरेक्ट टुकनी जगा छोड़ी वे लेकिन इससे reason क्या हुआ है ये pixelate वो गई image stretch हो गई क्योंके मैंने height भी दे दी और width भी दे दी है इसको ठीक है और height और width मैंने क्या दे दी है अंदाजन दे दी है मुझे exactly पता होना चाहिए कि इसकी height और width क्या है और मैंने वो ही दे रही है जो इदर height और width लिखी ही है न इसकी अब मैं इसको जाके right click करके मैं इसको folder में open करता हूँ और folder में जब मैं इसको open करूंगा तो यहाँ पे जाके मैं right click करके इसको get info करूंगा या windows में होंगे तो आप properties में जाएंगे उसके और यहाँ पे मुझे na exact इसके dimensions मिल जाएंगे more info में यह रहा हजार by 7667 ठीक है तो यह जो हमारे dimension होता है इसमें पहला वाला x होता है दूसरा वाला y होता है ठीक है तो यह x और y करके इसको आप याद रखेंगे तो यह बड़ा अच्छे से याद रहेगा कभी भी इस तरह dimension लिखी हो नो तो पहला वाला वाला वो विर्थ होता है यानि कि x-axis और दूसरा वाला वाला वाय होता है तो मुझे 667 इसकी height लगानी है ठीक है 667 मुझे इसकी height लगानी है 667 और इसकी width जो लगानी है मुझे वो लगानी है 1000 पिक्सल ठीक है तो then it would be क्या फिर वो stretch नहीं होगी यह image ठीक है यह मैंने refresh किया अब आप देगें यह text किसी भी point पे चपक नहीं रहा आपस में किसी भी point पे टेक्स आपस में चपक में रहा क्योंकि HTML में उसकी height mention कर दी है ठीक है जी अच्छा इसी तरह विर्थ का भी इसाब किताब है क्योंकि अभी तो यह image ना मतलब one after one है कि जी एक के बाद एक नीचे वो sequence में वो है लेकिन most of the time क्या होता image वो horizontally भी होती है side by side भी होती है one after one की जगह side by side भी होती है तो उस case में अगर विर्थ नहीं पता तो वो यह चपक जाएगा side है उसकी आपस में चपक जाएगी बिसाल के तरपे कोई image है उसके बाद छोड़ा सा text है और फिर एक और image है तो वो beach का जो text है वो पहले क्या होगा इमेज की जगह छोड़ेगा रही हो वो line के शुरू से start हो जाएगा लेकिन जैसे image लोड़ होगी text भाग के आगया और पीछे image आजएगी उसके तो इस उसमें फिर मुझे विर्थ mention करना होगा तो यह विर्थ और height का जो attribute है वो इस काम के लिए बना है बहुत अच्छा सवाल दोस्त ने किया तो उसमें यह जवाब आगया आपका ठीक है जी अच्छा यह इनोंने कुछ बात किये कि जी जो न इमेज को place कहां कहां पे किया जाता है और वो किस तरह से हो रहा होता है किसी article में पहले image हो सकती है फिर paragraph हो सकता है या paragraph के शुरू में image हो सकती है तो इस तरह कि यहाँ पे इनोंने बात किये इसको पढ़िएगा जरूर यह ताकि आपको proper समझाएगी किया बात है ठीक है यह इनोंने जरा old code discuss किया है तो यह old code हम discuss नहीं करेंगे यह भी old code है इसको हम छोड़ देते हैं यह इन्शालला यह वाला जो topic old code में cover कर रहा है यह हम CSS में flexbox का topic जब पढ़ेंगे तो यह बात cover हो जाएगी तो यह बात cover हो जाएगी त्री rule of creating image save image in the right format अभी format कभी तक हमने जिकर नहीं किया save image at the right size right size का हमने जिकर कर लिया है कि exact वही pixel होने चाहिए image के जो मुझे चाहिए लेकिन वह करना कैसे भी वह उमने नहीं देखा use the correct resolution तो यह हमने अभी ना size देख लिया और format अब ज़रा देख लेते हैं कि क्या है पीसी पे पुरे पेज़ पेड़ शोग करना हुता कि जैसे नहीं आपके उसके लिए अज़क से size होता है कि यह size की image हो देखें वह तो screen का size तो variable होता है ना fix नहीं होता कभी भी अजू करते हैं कि यह तो हम बना लेते हैं 4-5 आल गज़ा है images कि छोड़ी छोटी होगी तो यह दिखा दो फिर बड़ी हो तो थोड़ी और तो फिर से बड़ी हो एक तो यह तरीका है, दूसरा तरीका यह है जिसे Facebook करता है, Facebook क्या करता है, दोनों साइडों पे एम्टी स्पेस छोड़ता है, ठीक है, तो 1000 पिक्सल वो दिखाता है, अब 1000 पिक्सल की अगर इसक्रीन है तो कोई जगह नी साइड में छूटी होती है, अगर 1000 से ज्यादा की ने एमिन जमाम मली के लिख दिया है यहां पर ठीक है अपर क्या हो गया ब्लॉक किया है कि इसको आज ब्लॉक किया है कि फेस्बुक को वैल यार मलक से लिख लेता है फेस्बुक आज बंद है रहा एक तो इनलों को ना वो ठीक है प्रोफाइल पेज में क्या होता है आपने यह इस तरह से देखा होगा वाइट वाइट स्पेस साइड में आ रहा होता है तो यह डिपेंडिक आपकी स्क्रीन का साइज अगर हजार पिक्सल से कितना बढ़ा है तो यह आपके साइड में इस तरह से स्पेस आ जाता है ठीक है कुछ दूसरी वैब साइट से ऐसी भी है जिसमें इस चीज को नो ने तोड़ा रहा है डिफरेंट तरीकर से जैसे अब देखें यह वाला जो इस स्क्रीन साइज है इसमें साइड में स्पेस नहीं यह किसी एक दूसरी स्क्रीन शॉर्ट में कोई स्पेस नहीं देख रहा मुझे साइड में तो डिपेंडिंग उन डेट के आपकी स्क्रीन का साइज किया है वो उसको मैनेज कर लगता है अब इमेज फ्रॉर्मैट के हम बात कर लगते हैं यह जो तीन इसने बात जखर की हैं न है यहापे कि जी save image है the right format और right size और right resolution तो इसमें से जो हम अभी right format की तरफ हम आ जाते हैं कि right format क्या चीज है इन्होंने कुछ example images दिखाई हैं कि JPG format की जो image है ना वो किस तरह की होती है ये भी इसकी example है Whenever you have many different colors in a picture you should use JPEG या JPG भी उसको कहते है एक ही बात है दो a photograph that features snow or an overcast style might look it has large area that is just white or gray but picture usually made up of different colors that are subtly different अब ये कह रहे है कि ये आपको लगतो रहगा कि आस्मान पूरा white ही तो है ये असल में white नहीं अगर इसको आप zoom in करें तो आप देखेंगे कि इसमें ये ये white नहीं है ये इसमें different colors है even ये वाला जो white है ये भी जब देखें move होता है न तो ये पना चलता है कि ये move हो रहा है ये अब देखेंगे अब देखेंगे आपको लग रहा है कि ये ब्लैक है बट ये ब्लैक नहीं है ये हर पिक्सल का एक जो gradient है इसमें से light निगल रही है ये हर पिक्सल का एक different color है ये इसको अने तक ठीक है अच्छा ये जो धागों की photo है इसमें भी कुछ इसी तरह का है तो camera से खैची गई जितनी भी photo होगी वो JPG format उसके लिए best है इस वागत अभी तो वैसे कुछ नए format भी आगए है HEIC करके आगए हो HEVC और HEIC करके आगए हो लेकिन अभी उसकी बात नहीं करते हैं अभी JPG जो है वो standard rise है जो नए वाले format है उसको rise होते होते हो अभी लगेगा time है दो-चार साल और लगेगा ठीक है ये दो एक्जेमपल तीन एक्जेमपल और आगई है ये वाली एक्जेमपल भी क्या है इसी की एक्जेमपल है यर्जान हो जाके न बता दें कि मिस्टर बेंस वर्टास तो ये मजीद कुछ एक्जेमपल आ गई जेपीजी इमेज की ये दिवार white लग रही है देखने में लेकिन असल में इसके colors different है तो ये सारी जेपीजी इमेज की जोने एक्जेमपल हो गई अब उसके बाद आ गए है जिफ इमेज जेफ इमेज की ये कुछ एक्जेमपल दिखाय जा रही है अब और इसके बारे मैंनों लिखा है कि जी यूज जेफ इमेज और PNG इमेज फॉर्मेट वेन सेविंग इमेज विद फ्यू कलर्स जिसमें color कम हो थोड़े color हो उसमें और large area of the same color आप आप इसमें देखे large area of the same color वाली ये पूरा red है इसमें हर pixel का color अलग नहीं है ठीक है अलग हमें नहीं चाहिए हमें red ही चाहिए plain red चाहिए इसमें आप देखें color थोड़े हैं गिंती के color है चाहर पाच इसमें colors हैं और बड़ा बड़ा सा जो area है ना उसके एक एक जैसे color है इसको हम flat colors भी कहते हैं ठीक है PNG और GIF ये दोनों की बात कर रहा है लेकिन अभी थोड़ा सा difference है दोनों में अभी आगे चलके देखते हैं कि वह क्या difference है ठीक है थोड़ा सा difference है JPG और JPG ये एक ही कि एक ही है JPG ये JPEG एक ही बात है सही है अच्छा ये आप देखें WWF करके जो इन्होंने बनाया है इसमें दो ही color इसमाल हुआ है और ये large area with same color वाली बात इसके अंदर true है ठीक है देखें यह पर इन्होंने क्या बात कि When a picture has an area that is filled with exactly same color It is also known as flat color Logos, illustrations and diagrams यह जो इस तरह की चीज़ें होती है Logos होते हैं कोई illustration यह कोई drawing बना के दिखाईवी है ठीक है यह diagrams होते है तो often use flat colors यह इस तरह की चीज़ें में अकसर flat color के इस्तमाल होगा Note that photo of snow, sky and grass are not flat colors Sky का जो photo थी वो flat नहीं था यह वले flat है अच्छा जी अच्छा जी अगर पिक्चर होती तो इसको पहुंग जिफ में इसको रखेंगे तो इसका जो size है ना वो optimum आयगा अगर मिसाल के तोर पे यह वाली image है यह वाली image है इसको अगर मैं JPG में करूंगा तो इसका size आएगा 300 pixel और इसी को अगर मैं PNG में करूंगा तो इसका size आएगा 30-40 kb sorry 300 kb और 30-40 kb इस image को अगर मैं JPG में करूंगा तो इसका size आएगा 300 kb लेकिन इस image को तो अगर मैं PNG या GIF में करूंगा तो इसका size आना चाहिए 30 या 40 KB तो इतना बड़ा difference आजाता है image के format को change करना से अच्छा जी अभी हम experiment करके भी देखेंगे उसका experiment करके देखेंगे बकायबर इसका अच्छा जी अब ये कह रहा है कि कोई image अगर बड़े size की है तो उसको छोटा करने का क्या तरीका है उसको crop कर दिया जाए crop का हमेशा करना possible नहीं होता है crop करने से कभी कभी detail मिस हो जाती है लेकिन हमारे resolution, resolution क्या होती है 72 pixel per inch होती है लेकिन इसकी आपको tension लेने की जुरूद नहीं है क्योंकि आम तोर पर जो stock photos आप download करेंगे वो by default 72 pixel per inch पे ही होती है ठीक है अच्छा तो इन्हों नहीं आपे बताया है कि जी वो आपका 300 dpi जो होता है वो print के लिए होता है और 72 pixel जो होता है वो इसक्रीन पे दिखानी के लिए होता है आपने हमेशा इसक्रीन पे 72 pixel per inch की photo दिखानी है इससे ज्यादा resolution की image दिखाएंगे तो उसका screen पे कोई ऐसा optimum effect नहीं मिलेगा ठीक है इससे ज्यादा की अगर image होती है ना तो वो दिखने में सेम ही होती है इसस्क्रीन के बना होता है अचाइग होता है इसमें आपने होती है और बिद्रे अश्करी के दिख के तक है नगा है इस Frage points save हुए है बजाए pixels के इस तरह से geometrical shapes होती है तो इसमे benefit ही होता है कि जितना भी आप zoom in करें जितना भी zoom out करें यह pixelate नहीं होती है क्योंके pixels इसमें होता ही निया geometrical shapes होता है अगर फोई shape circle है तो वो circle ही रहेगी इसको जितना भी बड़ा यह है जतना भी आप छोटा कर दें उसको है ठीक है HTML के अंदर जो आप लगा सकते है वेक्टर इमेज उसका फॉर्मेट होता है SVG ठीक है SVG जो है हो HTML में supported है अगर आपने वेक्टर इमेज का इस्तमाल करना है ठीक है जी उसके लाबा Animated GIF भी हो सकती है Animated GIF के मैंनोंने बताया है कि वो कुछ भी नहीं होता वो असल में आर्ट डिफरेंट Slides होती है ठीक है आर्ट डिफरेंट इमेज होती है वो continuously change हो रही हो तो आपको लगता है कि वो animation है वो जिफ नॉर्मल जिफ जो है वो एक फोटो जो होती है उसी तरह से फोटो होती है ठीक है जी अच्छा इस पॉइंट पर हम आ जाते हैं जरा ना इसको एक software हम explore कर लेते हैं फोटो पिया सही है क्या इंटरनाइटी बंद हो गया क्या चलिए ठीक है वैसे इसकी सही प्रोनाउनसियेशन में फोटो पी है लेकिन हमें फोटो पिया बोलने में जादा मज़ा आता है तो जी अब हमने क्या करना है कि अब यह मेरे पास जोई मेरे फोल्डर में दोनों इमेजेस पड़ी है ना camera.jpg और food.jpg अचा पहले तो food.jpg को छोटा करते हैं यह इसका size मैंने छोटा करना है इसके dimensions बिल्कुल सही है यह portrait form में है तो मैंने उस form को change नहीं करना है मैंने just इसका size छोटा करना है ठीक है अचा तो size अभी इसका क्या है right now अभी इसके size पे अगर हम गोर करें तो अभी यह 4000 pixel जो हो horizontally है और 4000 pixel जो हो vertically है इस square shape actually है ठीक है इस image का size है वो square shape है ठीक है यह horizontal नहीं है पता नहीं क्यों मुझे horizontal लग रही थी ओ सारी vertical लग रही थी हलाकि जो image का shape जो है वो square है जितनी height है उतनी ही width है इसकी ठीक है तो अब हम क्या करेंगे इसको मैं पकड़ूंगा यहां से drag करके और drag करके मैं इसको ले के चला जाओंगा हमारे software में ठीक है यह software Photoshop है बिल्कुल Photoshop का यह light version है समझ लें आप ठीक है Photoshop की installation होती है licensing होती है बहुत सारा कुछ होता है तो इसमें क्या होता है कि जस्ट आप यह website open करेंगे na photopia.com तो यह आपके पसास खुलके यह पूरा Photoshop होता है ठीक है अच्छा अब इसके अंदर आपके पास एक option होता है यह सारे option Photoshop वाले हैं अच्छी ठीक हम mobile में भी खुल जाएगा यह बिल्कुल खुलेगा mobile इसकी application है फोटो पियागी अच्छा मैंने नहीं देखी वेल तो किसी में भी आप चाहें तो Photoshop इटसेल्फ बिस्तमाल करें कोई भी जो photo editing की app है आप कर सकते हैं जरूरी नहीं है कि आ अच्छा इसमें अब एक तो option is crop का यह आप्शन देखें यह crop का रहा है लेकिन हमने crop नहीं करना कि लाग करने से तो यह होता है कि जी आप इस image को क्या करो या इदर से चोटा कर दो इसको अधर से चोटा कर दो ठीक है अब इतना मैंने कर दिया अब उसके बावजूद भी अब जब मैं फाइल में जाके इसको इसको मैं क्या करूँगा सेव का बटन जब दबाऊंगा ना सेव एज दबाना होगा मुझे सेव एज एक्सपोर्ट एज होगा ऐख्युट कर ओंग ना जे पी जी तो अभी साथ सो के भी इमीज भी आहिए तो यह तो क्रॉप भी हो गई और यह तो कोई फाइदा भी नहीं हुआ 700 KB की अभी भी आ रही है इमेज तो मुझे क्या करना है इसको क्रॉप नी करना करना है सो यह Ctrl Z क्रॉप से मैंने इसको वापस निकाल लिया भार मैंने का जी क्रॉप श्रॉप नी करना पहले अब मेरे पास एक इमेज यहां पे एक option आ रहा है इमेज का अब इमेज में जाके मैंने क्या करना है इसका इमेज साइज चेंज कर दाना है ठीक है मैंने क्या करना है इसको 500 PXL भाई 500 PXL पर लाना मैंने का भाई 500 PXL रिक के जैसे ही मैं बाहर क्लिक करूंगा तो यह दोसरे को भी accordingly उसके शरी कर देगा अभी तो खेर स्कुएर है तो फर्क नहीं है लेकिन आम तो पर इमेज के होती है वो 16x9 के रेशो पर होती है कि जी अगर उसकी विर्थ 900 पिकसल है तो हाइट उसकी 600 पिकसल होती है अब मैंने 933 लिखा है अगर तो अब उसकी रेशो क्या बनेगा उसके हैट तो यह खुदी सेट कर देता है ठीक है यह मैंने कर दिया और यहाँ पर DPI देखे 72 पिक्सल लिखी भी आ रही है बाई डिफॉल्ट यही है अगर नहीं है तो आपने इसको 72 कर देना है ठीक है सैंप अब ही मैं जो डिफॉल्ट है उसी पर छोड़ता हूँ और इसको मैं ओके जैसे ही करूंगा तो आप देखे क्या हुआ यह इमेज जो बिल्कुल छोटी हो गई अरे सही है यह इमेज देखे बिल्कुल छोटी क्या पकड़ लिए मैंने अच्छा यह क्रॉक टूल पकड़ा अब ही इस को यह इस्के देखें बने का जो अच्छा पर ugh दोके साञ्ट पर तूल अजीर भूर है अच्छा इसलेक्ष़ पर लिए पयं यह वोटतो बनी के आ अख दिय sha write English के तो इसलेक्षिन तूलसल में ये पकड़ कर ख söz तो मैं बैइ डिपल्ट यह है और इसका इमेज साइज में चेंज करता हूं अब मैं क्या करूंगा इसको फाइल पे जाऊंगा इस इमेज को मैंने एक्सपोर्ट हमेशा किस में करना है इसका च्रहें को मैं थे jpg में एक्स्पोर्ट करा कियोँकि यह इसका format is a m Zach ऐ poking आट पे क्लिक किया, अब आप देखें, इसका जो साइज हो गया' है, 45 kg है, सपाइस पाइस म teu क्या हो गया है इसकी और इसका साइज जो वो क्या हो गया बहुत ही कम हो गया ठीक है अच्छा यहां पे से भी एक कॉलिटी की भी नॉब आ रही है तो इस कॉलिटी की नॉब को मैं थोड़ा बढ़ा दता हूँ क्योंकि मेरे पास सो के भी तक की गुंजाई शगर है मैं यह समझता हूँ ठीक है अब三 सो पर पहुँच गी है तो मैं हंड़र्ट से थोड़ा सा इसको ना ना इंटी फाइफ पे ले आता हूँ ठीक है और अब मैं इसको जूम करके देख भी पार रहा हूं कि जी इसका साइज जो है जूम करने पर कितना क्या इसका साइज होगा तो कुछ इस तरह का इसका साइज हो गई है पाच सो पिक्सल पे आने के बाद लेकिन मैंने क्योंकि इसको दिखाना 500 पिक्सल पे है तो I think यह सही है और मैंने सेफ का बटन दबाया तो यह देखें डाउनलोड हो गई फोटो मेरी इसको मैं ओपन करूंगा तो यह देखें 500 पिक्सल की जो इमेज बनके यहाँ पे ओपन हो गई है सही है और पहले जो थी है यह बिफोर और आफटर आपके सामने कुली है यह बिफोर है यह आफटर है ठीक है तो क्वालिटी इतनी ज्यादा डाउन भी नहीं हुई है क्योंकि हमें इसको दिखाना 500 पिक्सल पे है तो को इतनी ज्यादा डाउन नहीं हुई है लेकिन इन दोनों को आप अगर साइज जो मेरे पास ये food, अच्छा है, इस original वाले को आप में क्या कर दूँगा? Downloads में गया हो गा अभी जो मैंने उठाया है, ने ये आगिया, इसको मैंने ऐसे copy किया, कॉपी करके मैं बैक गया और यहां पर मैंने क्या कर दिया पेस्ट कर दिया इसको पुराना वाला रिप्लेस हो गया नेया वाला आ गया 121KB की यह इमेज में पर ठीक है इसका अगर हम डाइमेंशन देखें तो यह जाना 500 पिक्सल है और इसका जो साइस हो गया हो 121KB हो ठीक अच्छा अब देखें आप ऑन अधर हैंड अब क्या करूँ मैं यह तो औरिजिनल फोटो कुली वी है मेरे पास यह पर अच्छा इसको मैं एक्सपोर्ट एज अगर करूं किसी दूसरे फॉर्मैट में यह जेपीजी पे तो मैंने किया ना तो यह 118KB और इस तरह यह इस बतन इसका साइस काफी बढ़ाएगा है मेरे प+. यह प्रस्सक्थ का बढ़ी को खर कम भी करूँत तो भी एSec जेपीजी वी के मुका पींदे में काफी ज्यादा है तो इतना difference भी आ सकता है most of the time ठीक है या अगर मैं इसको किसी तीसरे format में करूँ अच्छा एक और भी JPG के इलावा भी ना एक और format है जो camera की images के लिए इस्तमाल होता है उसका नाम है web P यह web P भी जो है camera की images के लिए इस्तमाल होता है अब आप इसमें देखें मैंने 100% किया था ना तो 300 KB आ रहा था उसमें भी JPG में भी web P में 300 KB आ रहा है ठीक है to be accurate 394 KB आ रहा है इसमें अब मैं इसको JPG करके देखता हूं उसमें क्या रहा था जे पीजी में 374 आ रहा है तो 374 और 394 तो तो वेब P यह भी एक famous format है जो web की photos के लिए इन्होंने specially बनाया है ठीक है इसको मैं different different उस पे इसमाल कर सकता हूं जिस में करके देखूं अगर मैं इसको तो जिफ में मेरे पास यह 148 KB आ रहा है समहों ठीक है तो जिस वहले format में मुझे size कम आ रहा होगा ना तो मैं उस वहले को choose कर सकता हूं यहाप एक BMP करके एक image का size है इसमें आप 700 पे चलागी है वो ही है सब कुछ लेकिन 700 पे चलागी है ठीक है उसके इलावा हमारे पास एक format है raw ठीक है raw format है इसमें यह 900 KB पे चलागी है ठीक है यह वो format है जो इतने जादा यूज नहीं होते है एक TIFF format है उसमें भी 900 पे चलागी है ठीक है TIFF जो है वो GIF का V2 आप समझ लें उसको है यानि GIF image का जो है जो version 2 है यह TIFF यह मतलब GIF से related है ठीक है MP4 इसको अगर मैं करता हूँ तो इसको automatically इसने video में convert कर दिया well तो यह हमने थोड़ी से discussion कर ली कि format जो है वो matter करता है format अगर आप right format पर रखेंगे image को तो it really matters अच्छा इसको मैं cut करता हूँ वापस से और अब हमारे पास जो है वो camera की image है और जो food food की image को actually हमने छोटा किया है camera वाले को तो हमने नहीं छेड़ा वो तो original जो size था वही है अब यहाँ पर आके मैं क्या करूंगा इसको यहाँ पर ना जो last वाली image थी इसमें मैं यह food.jpg लगा जेपीजी लगा जेपीजी और इसकी जो विर्थ हाईड़ा वो मैंने अब क्या देनी है 500 पिक्सल भाई 500 पिक्सल हाँ वो देनी की ज़रूत है यह तो हमेशा मुझे देना है गड़ थाइट ना मुझे हमेशा देना है वो for the reason कि वो उतनी जागा छोड़ दे वो पहली तो इस वज़े से मैंने देना है अगर मैं वो नहीं दूँगा ना तो यह दोनों चपक के आ जाएंगे यह दोनों पेरिग्राफ यह चपके भी आ जाएंगे शुकूर मैं ठीक है जी तो निजबतान अभी यह जो है ना इसको मैं जाकर दुबारा से देखूँगा नैट वर्क के टैब में अगर यह अभी भी वीडियो हो देखते हैं नहीं सलो त्रीजी है बिल्कुल यह बिल्कुल स्लो थिजी है और आपको मैं दखाता हूं कि कितना टाइम लगा रहा है फिलहाल लोड होने में इसको मैंने किलियर किया और इसको मैंने किया री-फ्रेश और इंफलाउं अब आप यह इसके टाइम आ रहा होता है कि कि तनी जहर में लोड हुआ है यह आइट सेकंड में लोड हो गया है दस सेकंड में शलो 3जी के उपर अब इसको मैं करता हूं फास्ट 3जी पे अब फास्ट 3जी पे यह और देज लोड हो गा तीन सेगंड में लोड हो गया यह, फास्ट रीजी के, सही है, मुच बैटर, और यहां पे भी हमें पता भी चल रहा है, सामने, कि यह फूड जो था, वो अब की बार इसने साइज जो लिया है, वो कितना साइज लिया है, अगर इसको मैं, देगे न, एक सो एकिस के बी के अब तो भी बहुत फास्ट इमेज लोड हो रही है, तो यह नो थ्रॉटलिंग में तो यह मतलब ग्लिंप्स है, यानि नो थ्रॉटलिंग का मतलब है, कि सोल एमभी का इंटरनेट जो भी अवेलिबल है मेरे पास, उस स्पीड पे उसको डाउनलोड करी गई है, ठीक है जी, ठास्पेरंसी को अमझरा एक देख लेता है, नगर कि यह प्रास्पेरंसी का चक्कर है, कुछ इमेजैस आपने देखी होंगी, उसका बैग्गाउंड होता है, ठीक है, तो वो जिफ में भी हो सकता है और पी अनजी में हो सकता है, अभी तक तो जिफ और पी जी एक ही एक ही एक ही उसके description है कि जी क्या होगा कि जो image flat colors होंगे उसके अंदर ज्यादा और या उसके अंदर बड़े-बड़े area में एक जैसे color होंगे तो उसके लिए हम GIF या PNG का इस्तामाल करते हैं लेकिन इस point पर अब यह बताने लगा है कि GIF और PNG में कुछ छोटा सा difference जी हम पहले देख लेते हैं कि जी कोई मैं जाकर लिखता हो यहाँ पर के GitHub logo PNG सभी है इमेज़ में गया और मैंने यहाँ पर क्लिक किया अब देखें यह जो नहीं यह तो नहीं है transparent नहीं है दूसरे को try करते हैं यह देखें आप यह जो है इसका background देके transparent है इसको जब मैं अपन पहले वाले में ऐसा नहीं था पहले वाले का background transparent नहीं था इस वाले को देखते है इसका भी background transparent नहीं है ठीक है इसका भी नहीं है इसका भी नहीं है यह कोई है कई है इसको background transparent चेक करनेगा कि इसको आप ऐसे move करते हैं आप देखें इसका background transparent है किसी भी चीज़ का लोगो लिखेंगे ना मैंने का कि जी फेस्बुक का जो लोगो लिख लेते हैं तो यह इसमें भी transparent वाले आपको मिल जाते है देखें इसका background transparent है यह बिल्कुल edges पे आप देखें edges वाली जगह है वो transparent है ठीक है यह देख लेते हैं अधर आम यह भी side हो से है ना कि जी if the transparent part of the image has straight edges and it is 100% transparent that is not semi opaque मतलब ऐसा नहीं हो कि वो थोड़ा आदा दिख भी रहो पीछे का और अभी तक हमने जो देखा है वो 100% transparent है ठीक है you can save the image as gif with the transparency option selected ठीक है वो gif को save करते वेख check box हा रहा होता है कि keep the transparent यह वो transparent वाले पार्ट को सफैत कर देखें तो वो उस पे check लगा के यह वो आ रहा होता है फोटोशॉप के अंदर भी तो यह gif की इसने explanation बता दी कि जी जिफ में क्या होगा वो उपर वाली explanation अपनी जगह है यह second इसने बात बताई कि 100% transparent होना चाहिए और उसके जो straight edges होने चाहिए ठीक है straight edges उसके होने चाहिए नीचे इनौन एक example भी उसकी देखे बताईए कि straight edges का मतलब है कि या तो ऐसे होना चाहिए खड़े में या तो बैट अब इसके edges पे अगर आप गर गरें तो देखें इसके यूँ देखें बिल्कुल सीधा है और यह वाला चाहिए वो बिल्कुल यूँ सीधा है और यह बिल्कुल यूँ सीधा है कोई round shape नहीं है इसके अंदर कोई इसके अंदर diagonal shape नहीं है कोई इसके अंदर circular shape नहीं है यह बिल्कुल मतलब इसको क्या गेंगे है horizontal और vertical पे सीधे सीधे इसके edges हैं ठीक है यह बिलकुल square box भी हो सकता था एक तो यह कोई L shape भी हो सकता था लेकिन straight edges की बात हो लिए है अच्छा PNG पे आप चेक करें अभी PNG की बात क्या कर रहा है if the transparent part of the image has diagonal or round edges or if you want it semi-opaque or have drop shadow they will need to save as PNG इन में से अगर कोई भी बात आगई ना इसमें आप देखें इसमें diagonal edges है तो उस case में फिर क्या होगा कि इसके लिए PNG format का होना जरूरी है transparent PNGs are not fully supported in older browsers जो बहुत ज्यादा पुराने ये book 2009 में लिखी गई है गालबन तो 2009 के वक इसने कहाता है जो पुराने browser है तो अभी के हिसाब से तो ये शायद applicable नहीं रहा आप not anymore internet explorer 6 की बात कर रही है वो तो नहीं अब इस्तमाल होता कहीं पे भी तो internet explorer 6 जैसे ब्राउजर में ये PNG की पूरी support उस वक्त तक नहीं आई जब ये book लिखी जा रही है ठीक है examining the image में ये कह रहे हैं कि जी अच्छा वो right click करके आप properties में जाके न उसका size वगर आपने कैसे देखना है कि जी अभी right now उस image का जो size है और वो जो जो DPI वगर है वो क्या है ठीक है HTML5 में figure caption करके भी एक tag इन्होंने दिया है आम तोर पर website पर जो image लगती है वो क्या होता है कि ये एक image होगी उसके नीचे one liner हो गए ये जो line लिखी भी नदर आ रही है वो उसको समझ आ जाएगा कि अच्छा जी ये इस image का caption है ठीक है image का caption क्या होता है कि आप image को कोई नाम देते हैं या image के बारे में आप कोई बात लिखते हैं ठीक है तो इसको हम कहते हैं कि ये caption है इस image में ठीक है figure caption आप ये लगा के देखेंगे बहुत इजी है कोई इस में rocket science नहीं है ठीक है यहां पर ये chapter हमारा जो वो complete हो गया है और इसकी समरी को पढ़ने दरा पांच मिनट में आप लोग और आज की class को हम यही तक रखते हैं इंशालला फिर आप लोगों से मुलगात रहेग नेक्स क्लास में आप लोगों को जो मैंने assignment दिया वो क्या है इसी chapter में दर्मयान में जो website उसने बनाई हुए है वैसी website अगर बना लें तो भी ठीक है उससे मिलती जुलती website वो दूसरी बना लें जिसमें images का इस्तमाल हुओ ठीक है कोई Ali Express जैसी को website बना लें दराज जैसी क कि उसमें वो products आ रही हुआ है वो सीधी सीधी ठीक है या OLX टाइप की जी उसमें बना लें तो इस परफेक्टली फाइन या आपकी जो इससे पहले आप websites बना चुके हैं उनमें images का इस्तमाल कर लें अगर आपने नहीं किया तो ठीक है वो तो आपने लाजमी करी लेना है लेकिन इस चैप्टर के लिए आपने एक नया project बनाने है कोई साभी बनाया images के साथ आपने बनाना है हुआ ठीक है